असलाम अलेकुम तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि फ्लॉपीडेक्स का आगास किस्तरा हुआ और इस्ते ताम किस्तरा हुआ तो फ्लॉपीडेक्स की जात तब हुई जब एक दरुवत के सहत के कोई एक ऐसी डेटा स्टोरेज डिवाइज हो जिसमाम एजली और यह मार्किन में 1972 में 8 इंच के फॉर्मेट में डिलीज करी गई और यह पहले जो 1970 के दर्मियान में जो पहले माइक्रो कम्प्यूटर बनाए गए उसमें 8 इंच के फ्लॉपी ने अपनी जगा पा ली 1976 में IBM ने जब 500 किलोबाइट की डबल साइडिड डबल सिंगल डैंस लेकिन यह 8 इंच की फॉर्मेट जो था वह बहुत बड़ा था और बहुत महेंगा भी पड़ता था इसलिए एक नया फॉर्मेट निकाल गया जो था 5.25 इंच के फ्लॉपी डिस और यह 5.25 इंच के फ्लॉपी डिक्स जो बहुत ससी पढ़ती थी और चोटी पी जैसा कि मैं आपको दिखा सकता हूं और जो नई और जो छोटी फॉर्मेट था यह इसने अपनी मार्केट में जगा अच्छी दल्दी से बना ली चुके इसकी दरुबट बहुत बढ़ चुकी थी फ्लॉपी डिक्स की नैंटीन सेवंटी एट और नैंटीन सेट तक 10 मैनुवेक्च्छ अलब कैट्रिज मुतारिफ कराया तो चीज़ें कुछ इस तरह से बदली के 1982 में मैक्रो फ्लॉपी इंडस्ट्री कमेटी ने 23 कमीडिया कंपनी के महाइदे के साथ 3.5 इंच को जो बेस कर जिसकी स्पेसिक्वेशन ऑरिजिनल सोनी के डिजाइन पर बेस करती थी लेकिन उसक प्लॉपीडिक्स तक्रीबन 40 साल तक अपनी जगा मार्केश में बनाई रखी लेकिन ये 1990 के दन्मयान में पतम होना चुरूई और चुके वजह यह थी के हाई स्पीड कंप्यूटर नेटवर्किंग और नए फॉर्मेट जैसे के यूएजबी ही और ऑप्टिकल पसन है तो लाइक कीजेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा अपने दोस्तों के साथ चेयर कीजेगा और इसी के हवाले से या पिर किसी और हवाले से आप मुझे सवाल पूर सकते हैं तो कमिन में मुझे बता जिएगा मैं अगर मुझे वीडियो बनानी होई तो मैं बनाओ अला हाफिछ